चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और यहाँ आते हैं। देखिए यहाँ क्या दिया है, यहाँ बताया गया है कि पार्टिकल स्ट्रेट लाइन में चल रहा है, इनिशियल velocity u है, acceleration f है। अब देखिएगा, if sum of distance travelled in tth and t plus one second, देखिए अगर एक टाइम है tth और अगला है t plus one th, okay, अब इस डिस्टेंस का सम है 100, ओके 100, तो ये बेसिकली दो सेकेंड हो गए actually, tth second and t plus one, दो सेकेंड हो गए। तो दो सेकेंड अगर हो गए तो पूछा है velocity आफ्टर टी सेकेंड क्या होगी, मतलब यहाँ पे velocity क्या होगी, यहाँ पे। अब ये velocity हमें निकालनी, बीच की velocity निकालनी है। देखिए बहुत सिंपल सी बात है, एक काम करते हैं, चलिए इस velocity को मैं मान लेता हूँ u, ठीक है, ये velocity मैं u मान लेता हूँ। हालाँकि इन्होंने बिल्कुल इनिशियल velocity को u बोला है, तो चलिए इसको मत मानिए u, ठीक है, यहाँ इस velocity को मान, यही velocity निकालनी है ना भाई, इसी को मान लेते हैं। चलिए इस velocity को मैं v मान लेता हूँ। अब इससे एक सेकेंड के पहले velocity होगी v माइनस एफ और इसके एक सेकेंड बाद velocity होगी v प्लस एफ, ठीक है, v प्लस एफ। अब अगर हम एवरेज velocity निकालें तो एवरेज velocity होती है यहाँ की और यहाँ की एवरेज velocity क्या होगी, देखिए सम अपॉन हाफ करें तो v minus f, v plus f, यानी कि v टू वी आ जाएगा, बाई टू करें तो v आ जाएगा, v ही एवरेज velocity होगी। और एवरेज velocity क्या होती है, distance travelled upon time, that is hundred by two which is fifty. तो 50 का आंसर बिल्कुल सही है, ऑप्शन आंसर है सी।